प्रप्यजानन गोबर्ध धनुमे ती सता हो पिश्ट। जिस में में बज्जर उनके उपर में पढ़ रहा था तो कृष्ण उनको अपने हाथों को धारण किया था इसलिए उनको इतना सूप हुआ कि बज्जर गिरने पर उनको पालमताय मेरी खुजली हो रही है इतना कृष्ण प्रेव में ये कुबर्ध धन्जिय हैं और इशी की ये क्या कहलाते हैं है उदारा समरे जाए जो शुशी से भी सेस्त हैं उद्धो से भी और ये क्रिष्ण का सब प्रेव देशकते हैं समी क्रिष्ण की लिलाओं की विर्षाक्षिन हैं अब कल हमने बतलाया था राधायदे को मुच्छित दे करके गोगियां उनके प्रती उनकी शहनुपती हो गी और फिर उनको किसी प्रकार से पानी तयादी से मुच्छा छोडआया और पुछा ये क्या कुआ तुम क्यों मुच्छित हो गए तो हमको भी सो भाक्य का मद हो गया ये क्रिष्ण हमारे ही है और मेरे Gregory अदिग है इसलिए क्रिष्ण हमें छोड़ करके भी चले गे गोपियों को गोपियों ने कहा अच्छे अब क्रिष्ण को यहां मुधना डोने से क्रिष्ण और कभीर अंगार्वन बनने जाएगे उनको बहुत गश्त होगा इसलिए हम लोट करके जमनापुल ने जहां पहले राश हो रह था उनी पर चले वो सब कोपियां मिल करके वहां गई और सभी मिल करके भड़े क्रवन सर्थ से रोने लगे लिए उनका रोना महिलाओं का हम में देखा यह रोती हैं तो उसके साथ में कुछ ऐसा जान करती हैं क्या जहने आप लोग करती हैं कि नहीं कि तो इंडिया में बह और वो किसके लिए रो रहे हैं उसी को गान में चंदो बंद करते हैं तो उन्होंने पड़ी सुस्त्वर से करगर करते हुए रोते हुए और वो गाने लबी पुकारे लबी किसनों को जायतितेधिकं जन्मनाप्रजा स्वारतें दिरा स्वास्वतात्रही दैतद्रिस्यता दिक्ष्वसावका क्वाइधृत्रितास्ववाः वान्विचिन्मते तवक्ताम्रितं तक्तजीवनं कभिरितं कल्मसापं समर्णमं गलं स्रीमकाततं गुविद्धंतिते भूरिदाजनाप्रजा ओ रोती हुती काने लेगे वो क्रिष्ण स्यारे क्रिष्ण जैतितितिकं जन्मनाप्रजा ब्रज में तुम्हारा जन्म होने के कारण ब्रज लक्षमी स्री जुकत हो गया है। संपतियां ब्रज में आ गई है। सभी ब्रजबासियो को बहुत संपत्ति हो गई है। और कुंजो में सुनतर फूल खिले हुए हैं। भवय भुजाद करणे हैं। बड़ी इसके विशिक्त्रशोः हो गई है। स्रयक इंदिरा श्वस्त्त। वो लक्षमी जिहां पर सेवा करती है। नैत्यत्रिश्यतान देख्शुस्दावका। ओप्ध्यारे कृष्णा तुम हमारे प्राण हो दो हम तुम्हारी हैं तुम्हारे अत्रित्ध हमाराब कोई नहीं है इसलिए संसार को तो सुख दे रहे हो और हमें क्यों दूप दे करके हम बढ़ने जा रही हैं तुम्हारे दी रह दे और तुम हमें दर्षन भी रहे हो और हम्हें दो हमें तुम्हारी हैं जठी मर जानगी तुम ही को दुख होगा हमारे विना तुम रह नहीं सकती इसलिए जलदी से इस तरह से वो किससे ब्राथकिना करने लिगने आप, कि त्मोराजी संसेत में कुछ बत रहेता है प्हुम्रोख्रीलोफ। इंड्रवप्रीन के लिवी कि रखेंगे लुषम्रोफ। इंड्रीन वे चांगे लुष्णा इंड्रीक्ड़ने करणे गदीन ही लुष्णा आप्स्ट्ना एंड्राश्राश्ट. At that time, Lord Śiva, who is also known as Chakleshwar, he made sure that the thunderbolts would not strike Giridāja. But Sri Vishwana Chakavaritāpa says, Sukarnu Bhūdhya, that time Giridāja felt the blows of the thunderbolts of Indra to be like a pleasant scratching because of the happiness he felt being touched by the lotus hand of Krishna. Therefore the gopis have said, O Gobadam, you are the best of the servants of Krishna. You are the witness to all the pastimes of Krishna and the bridge of Asis. Please be kind to me. Last night we discussed that when Krishna left Radhika, Shimadhi Radhika fell unconscious. That time the other gopis, when they saw Radhika on the ground, they also felt sympathy towards her and they revived her by fanning and by putting water on her face. They said, O Radhika, Radhe, we were proud because we thought Krishna is mine only. But to break our pride, Krishna left us. But if we chase Him, obviously Krishna does not want us. If we chase Him and pursue Him, He will go further into the forest of Vrindavan. Therefore He will experience difficulty because His lotus feet are so soft. He will suffer. Therefore the gopis return to the bank of the Yamuna. And there they begin singing the verses of Gopigit. Actually this is not singing, this is weeping. Some people have the ability, when they weep it comes out as a song. Therefore this is the chanting of the gopis. They pray, Jai Dike become Jantmana Vraja Srayati Indira Sastradathri. O Krishna, since Your appearance in Vrindavan, Vrindavan became fortunate. Indeed, even Lakshmi, the wife of Shri Narayan, she descended here. That's why all wealth, beauty, opulence and good fortune has also appeared in Vraja Mando. Even though Lakshmi is the wife of the Supreme Lord Shri Narayan, still even she desires Seva. Therefore she comes here to Vrindavan and sweeps the forest kunjas. With her came all type of beauty and opulence, decorating the kunjas of Vrindavan. Therefore the gopis pray, Dayita Drishika. O Dayita, O Krishna, Our life is in You. Therefore we cannot die. Also, even though without You we cannot live, still if we die, if You hear that we have left our bodies in separation from You, then You cannot remain without us. Therefore You will also suffer. Therefore you shall return and give us Darshan for Your enjoyment. Otherwise we will leave our bodies quickly. you cuping there, vampire mom. After all that. Now we come up in Babylon, there areulture lord, who is a terrarian Shri Narayan, Theseaciones of heaven are addressed very affiliated with The Spirit, that these people have eaten? The Lord should demonstrate and see. ग्रणी गौर चंडराय राधिकादिले तदाले कृष्नाय कृष्नाय कृष्नाभात्ताय तदाभात्ताय नमु नर्माहि रशक्रणी नमु चौ ¿ईцिक्र विडुरे बत्साइचन मु राधिकादे कृफ्नाभात्ताय तदाभात्त Patrol एश मु नर्मु नू तदाभात्तत्तत विशीं नाहत्तत्तत्त्त आते रसलीली रस फेस्टब्राम कित विलीह से प्रचेलीली. कोईष्वरेश, that time they have pure mood. So Radhika also, ब्रेषवान नंद निष्य राधा, she is home of Mahabha. And all ब्रयुगपी, there are so many kinds, साधन सिद्ध, नित्य सिद्ध, श्रुदेव ब्रयुदेश्ध, स्वाधन सिद्ध, साधन सिद्ध, रेशी चरी, मुनी चरी, सुती चरी, so many kinds. and demi-gods, so they become ब्रयुपी. They are coming, they have moved, and they want to serve Sri Krishna, but Sri Krishna how accept them? Then he called all ब्रयुपी. At that time when Sri Krishna came in ब्रयुपी, in ब्रंदावं, that time when first time he had seen, so Brahma, Ratri, Mupagata, thousands, thousands of yuga came in twelve years night. So at that time Sri Lanka came, and all season flowers, every time Vrashini is there. Everything, all things come together. That time, so he has seen full moon, when moon rising, that time Sri Armanu Varana, new kumkum kala. That time he meditated Radhika's face. Shri Krishna's face is like moon face, and golden color. That time he meditated, Ramā na ādana ādham. Ramā means Lachmi Devi, Gattes of Fortune, but they are the most fortune, so Vrishavana Nandani Sri Radha. And all Vrhajagopis, they are all are Gopi, a Lachmi, a Lachmi. So Sri Krishna meditated them. At that time he called all Vrhajagopis, and he chant Gopala Mantra, so very attractive. Powerful Mantra, at that time all Vrhajagopis attacked a mood they came. Sri Krishna wants to taste their mood. How can taste? Allir Vrishavana Nandini Sri Radha is Mahabhava found. He wants to taste Radhika's mood, but all Vrhajagopis they are coming. When they are following to Radha, at that time they can get some one drop of mood, Radhika's mood. At that time Sri Krishna playing with them. So when they have something mood, oh, we are very fortunate because Sri Krishna is our beloved. We are playing together. So at that time Sri Krishna disappeared from the earth. Why? When Sri Radhika was sulky mood, and she thought, oh, everyone all are same. Not same. Who has fortune mood? Oh, I am very fortunate. So I am serving Sri Krishna. Sri Krishna becomes happy. So we are serving Sri Krishna. no anything else. And Nishka, pure mood serving to Sri Krishna. So everything is same. That time Sri Radhika was sulky mood, she went from the earth. Because Sri Krishna wants to give pure mood to, and everyone they can follow to Radharani. Because so many Vrhajagopis are coming, but they are not following to Radharani and Netta-Siddha associates Sandhu. So that time is necessary to give their, Radhika's praying mood, then they can follow to Radharani. That time Sri Krishna went already with Radharani and depred at her. She is Sadhinavartrika. So best they wrote this thing. So Sadhinavartrika, almost one billion Vrhajagopis there are only one person. See Radhika is almost throwing these things. After then Sri Krishna disappeared from there. Then all Vrhajagopis came near Radharani. Then they had seen, oh Radhika is venting, and seeing who being. So, He Nath, He Raman, Prestran, Kvasi Kasi Maha Bhujan, Dasyaste, Kripana Yami Sakhe, Darsaya Sannidhi, He Nath, He Pristran, He, my beloved, He Pristran. So I joked with you. So you left me, disappear from here. So, oh Vrhajagopis, where are you? At that time she has deep separation. And that time Sri Krishna is told, so we search every year, no hound anywhere. So, He is hiding very rare place. So every year lightning, so we had seen, there is nothing. So, He is hiding. So we cannot go anywhere. So now we are singing, if Sri Krishna will come, okay. Or otherwise He is not, if He is not coming, so we will die. And everyone going from here. In this way, in this mood, then Vrhajagopis is singing. Vrhajagopis. Hr linking RANA. If there is dance, then I go wild right. Maybe where the Alan is singing or the school moon. Well, in this mood, then there is nothing. Like18 is in the mood, Yesha Jha P 기다gaies, the spirit of your soul. हे दामों जरत हे शिमादवा जरती ते लिकाँ जर्माना ब्रदाँ हाँ प्रदाँ शर्माने लिस्ट हे शर्मानल शर्माने जर्मि hac तो मेडि दातर्मान जर्मानी छर्मान जर्माने जर्माना बार्माने की है प्रिक्रपे निंदन नंदना जशुत जीवना थे रमुदरा थे शिमाना शर्द दाशये शाद रातसा तरस जो दरा श्री उशाद निशाद शुरत नाथ ते अशुद रासिकाः बलब एक्नतों नेहकिन बदा फिल नंदननना जशुत जीवनाद देह मोदाजा खेश्रिमादाव इश्कर जना प्यायाद ज्याद राक्षशा बार्श वारुचा बायकर जना ज्रिस्वायाद मदाज खेश्कर जनाथ प्योता नना स्थिस्ट इस नह शोदी भड़न, सुपन्य है, स्थिमाद भड़न, नाखर लूपीखाद, नादर झौभवाद, अखीर देजिदा, अंतरात्म विए, विगानश्वार्तितो, विशनुक्ते, शन्हुदे इवार् विथा मार्वण लूचे, यहानानृ यहन्दिदाग् विपडे विशनुक्ते, शन्हुदे उपखेम् souha स्विधानृ विद्णुक्ते, विद्धुक्त research देजिनुक्ते, अंतरात्म विद्दाग् अर्भैती विद्ध प्रुदे र ALLे ब thirty voltage के अगलेनी अंतरात्मृ कर्षाना, स्रीना चरादुगा, स्री एतना, कौनी बारा अर्पिता, ते बारा उल्या, कि नुक्ते शुदा, कि नुक्ते शुदा, कि नुक्ते शुदा हुआ, स्री एतना, ते शुदा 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 फर्पिता, स्रीमादा, तोट्का तम्रिता, जालतीमाना कमि पिनीता का शाप पहा, श्रामाँता श्रीमानाता कुम्नीता दीडे, पुरिदागा थे भन्दान्दाना यसुन दिनिवादा थे रमो तड़ा थे श्रीमा दाना हिद नमोगर थे कुछतर हैं। प्रजयोफ खी ओवे आर्से हिए, व इन दीमोग, थे प्रए प्रहा में प्रेस्ट प्राज कमीरिय रे दीडर्वार्विकर थेस्किरस्टन। अब्या cockत। ले झाल वे तूर Song में प्रजयोफ पिरृ मिंत्वात। at that time Lakshmi Devi came and she served already Rama Hida Abhundraipa that time so Lakshmi Devi playing every year in Kruntatma in thousands thousands times and thousands thousands times always serve him you so everyone be happy but your very dearest Vraju Gopi how much happy when you will see by your eyes at that time you will be happy you can understand oh my dear Krishna you are Daitha Daitha means beloved but you are Daitha Silla Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarasthi Thadukrota so outside swayed very nice very beautiful very sweet but inside you are broken our heart by the knife oh my dear Krishna sure we have calls for you left of me Saratutasahe Sattva Jata Sanna oh good Krishna anyone killing by the weapons but your sight long eyeglass long so only killing us that is not not arrows so this arrow you are killing us so you still our mind heart knowledge everything we have nothing only we have body so we offer all things so if our life our mind heart we have cells stay in our body so very easily we can go so all you save us so many kinds in Praja Bhoomi many many troubles came that time so many many problems so many demons came and you save us when Kali snakes they are growing us too much poisons so you save us by the Kali snakes you took Giridaya govardhan so Debra Indra gave too much rage at that time you save us and all the time when Arishtasura came that time you killed Arishtasura so save us but this time so we are falling your separation ocean so how can get oh my dear Sikhrishnan so you are our beloved so we request you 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 want against everyone so you are Yasuda Nandan sons of Mata Yasuda so we love you but this time we feel you are not sons of Yasuda you are Supreme Lord Sikhrishnan when Brahma came prayed you oh my dear Sikhrishnan so you are coming in this world so everyone worships you and that time they are getting liberation so everyone going then this Brahmanda will be empty nobody have then how can live and how can move how can do creations so then he prayed at that time so you did all opposite mood opposite things stealing water stealing our clothes and stealing our mind heart everything and anyone they can't understand so you are God oh Sakhe you are my friend so Brahma prayed so you are hiding himself now you are hiding you don't want to come here pranatha deshanam papakarsaram sanatata jan who is taking shelter you you have taken there all sins work and bad activities everything finished there all sins and you put your feet on Kaliya who is on the head and deaths there so this is possible you are let me get on so let me be always taking your rota's feet in her heart and mine so always taking but oh my dear oh my dear Sikhrishnan so you must come in our heart and take up our all the yes so we are falling oh my dear Sikhrishnan your katha is very sweet pure nectar everyone hearing your katha then they become happy but and hearing hari katha shri all appellates all oils while everything coming shri muda katha but your katha is my katha is hurting our heart and broken our heart and broken our heart so when we hear your katha and that time we forgot our family life all relative so always we are moving always coming in forest and you are going other way so we are we are hoping and hoping this is our life this is our life thabagratha am mhritam trapta jiva nam kavi vidi ritam kalmasa ap vaham kavi poetry men sadhus they are speaking this is kalmasa ap vaham all kalmas all problems will be solved but simatatata pavikir narati jiva purita janah who is speaking they are being dunar but we think they are not being dunar they are cutting our heart right in this way vrajagopi they are pulpit and praying more, more of si kristna When we have seen your chest, your face, your chest, your hands, and very attractive mood, and value baka, through our sweet words, at that time we forget all things, now. So you are going other way, you don't want to. No problem. We are not making any disturbance to you, O my dear Christian. तत्ते सुजात चरनाम् मुरूहं स्थरे सुभीता स्थरे प्रियददी मही करकसे शुर। तेना तवी मटसितात ब्यथते नकिम्सित। कुर्पादि ब्रह्मत धी भवदायु साम्ना यत्य सुजात चरनाम् मुरुखाँ Big point in the atom season they are blushing in lotus. So your fate, your lotus fate, so very soft and very cold. And give him pleasure to everyone. O my dear Sikrsna, you took birth from Yashoda, you are Yashoda's son. So we have love and affection to you. This time so you left us. So always we have faith. So your soft mind, soft heart, soft body and soft feet. So you are hiding in real place in cave at where you have thrown. And bigger jungle, big forest, so there you are hiding. You don't be hiding there. So we are not making any problems. So you take our heart, mind, knowledge, and all things. We have nothing. We have only little age. So we are living in this body. Nowadays we offer our all age to you. Oh my dear Sikrsna, you live long life in Brajagami. And all the time you can play. And you become happy. Your happiness is our happiness. So we are dying. We are going in the separation mood. We left bodies. We left bodies. We are going. You don't worry. And don't be unhappy. At that time when Brajagapi moved, only one went to Sikrsna. They never want anything else. So only for Sikrsna they are moved. That time Sikrsna couldn't stay. So at once he came there. Sikrsna says, Sikrsna says, to them. So how much beautiful Indra Nirmani. Thousands, thousands moon, thousands, thousands sun. So he is if all young. So beautiful whom manifest they are. And that time smoyamānam mukhaṁ bhujam, is a smiling face. And that time pitambara dharas ragvi, he took pitambara one clause like garlands and come in the earth. Oh, I have heavens. Oh, Prajugopita, please forgive me. So I am, I have gone. So you are hoping for me. That time he put one garlands. Oh, Prajugopita, so you are giving me garlands, that garlands, so now still have in my chest. I am not going any other place. So show him. But Sundeva Goswami told, oh, he is sorry, Vasudeva, Namdana, sons of Vasudeva, nowadays. So he, very, very straight and very hard, is hard. So he hiding here. And he, Prajugopita, are weeping. At that time, so all Prajugopita, they stand up. Many persons, they catch their hand, a secretion in hand. Many persons, they are, something far, or looking, oh, you are hiding, and you become happy. So when we are weeping, then you become happy. So your happiness, okay. Sometimes, sometimes, something. Rochamura, Suddhiya saying, by the eyes. After then, all Prajugopita, they told Sri Krishna, and they put their clothes, and sit there. While Sri Krishna said, with Prajugopita, with Prajugopita, and that time, Prajugopita asked to Sri Krishna, how is your brain? How is your love and affections? At that time, so what they are saying? And Sri Krishna, how he gave answers? And how Sri Krishna controlled by Prajugopita? And he told, so I, I become deaf, you, I could not. So I could not give anything else to Guru Dev Singh speaking now. So now, I stop here. Thank you very much. Prajugopita, Pajugopita, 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 Pajugopita. Very good. Thank you. a sajiha STUDENT 2. Pajugopita, very good. Oh, it is that गोपियों ने प्रिष्ण को चारों तरफ शिखेर दिया है और एक एक दल की गोपियों ने अपने अपने दुपट्टे जिसमें उन्हें के अंगों का अंगरा कुंकुम लगा हुआ है अर्षन बटरा लिपक्षकी सख्यों का एक स्वपक्षकी गोपियों का एक त्रतस्था का एक शुखित का एक ऐसे विभीनिन गोपियों के आशन बने-बने उन आशन पर कृष्ण को बड़े प्रेमशे बैठाया बठाने के बाद में किसी ने उनके चलनों को अपने हाथों में गोदी में ले लिया और लिया चंद्रा सद्व्यार पद्मा इत्या दिने और किशी ने उनका हाथ अपने कंदे पर ले दिया किशी ने उनका हाथ अपने हाथों में ले दिया ये श्यामला भद्रा इत्या दिसकी ने और कोई बड़ी दूस से, अपने आखों के बढ़ से, उनको बे धरही है, वो कम है, स्रीमती इराधिकाजी, तुम बड़े छाक दो, फुपर प्रिश्वास करके हम लोगों ने घर बार इस्तरी पूथर परिवास सब कुछ छोड़ा, और तुम हमें छोड़ करके अंतर ध्यान होगे, इतना कश्ट दिया, इसलिए अपने आखों के बाण से उनको मालूँ छेद रही हैं, इसके बाद में, गोपियों ने पूछा पहले दी, पिश्वास तु तो सभी कुछ जानता हो, हमारी ये पहली का उतर दो, पहली किसको काते हैं, पहली समझती हो, बुझाओ आओ, बतलाओ, देखो, कोई एक यक्ति किसी से प्रेम करता है, और तब वो अप्यक्ति उसको भी प्रेम करता है, परसपार प्रेम करते हैं, और कोई ऐसे हैं जो प्रेम करे और ना करेगा, उन्स सब को प्यार करता है, प्रेम करता है, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कोई प्रेम करे और ना करेगा, वो किसी को भी प्रेम नहीं करते हैं, गोप्यों का तात्पज्य था इसी से, हम लोग प्रेम कर लिए तो भी नहीं कर रह इसलिए कृष्ण को अपने मुख से ही ये शाविट कर रही हैं। कि मुख सही कालवाना चाहती है जम को जो तुम दोसी हो। इस लिए इस्तिकास से प्रस्विए। किस्न मुस्कुराय और इनकी पहले का उत्तर ये दिया। दोफ़ प्यारी गोगी हो। जो प्रेम करने पर प्रेम करता है वो तो बनिया का बिजिनिस है। इसमें प्रेम भी नहीं है, धर्म नहीं है, सोहुद नहीं है, कुछ भी नहीं है। क्यों बनिया गिरी है। मैं ऐसा प्रेम नहीं करता ह। और कुछ लोग हैं प्रेम न करें या करें वो माता-पिता और गुरु है। पुत्र और शिश्य जदि प्रेम नहीं करते भी हैं तो भी उन्हें प्रिति करते हैं, इनका अकल ल्याण चाते हैं, इनका जीवन सुख्म है सांधिवाइब। ये बड़े द्याद हैं, तुम लोग इस कोटी में होगें, गुपियों के, कोई हम प्रेम नहीं करते हैं, तभी तुम हम से प्रेम करते हैं, सब समय तुम लोग हमको सुख्मी बनाना चाते हैं, इस कोटी में तो तुम लोग होगें, और किसरे जो प्रेम करें और ना करें, य ये चार प्रकार के हैं पहला आत्म राम जो आत्मा में रवन करते हैं सबसमें सुखी है उनको कुछी की ज़रुत नहीं है जैसे सुख देव गुरस्तामी में कोई उनको प्रेम करें ना प्रेम करें उसे कोई मतलब नहीं वो तो अपने आत्मा में रवन करते हैं बेजिनों मेरी आत्मा तो रादीवारी है, मैं उसमें रमन करता हूँ। हीना गोपियों के मैं रह नहीं सकता। इसलिए मैं यह 50 सी बजाकर के तुमको बुलाया, तुमकों के साथ में रासित्यादी डांस किया। इसलिए मैं कहा आत्मा राम, आत्मा रमन मुण, मैं आत्मा राम नहीं हुई, और फिर आत्मा काम, जितकी सारी कामना है मिट गए हमको कोई चीज की जरूरत नहीं है, कुछ की जरूरत नहीं है, इसी कोटी के सनत, सनत नर, सनत इत्यारिया, उनको कोई कामना बास्ना संसारिक उनसे फ्रेम करो, नौप करो, उनसे कोई मतलब नहीं गया, वो अपने रास्ते पर चले जाएंगे, कि तो मैं आत्म काम भी नहीं, हमारी कामना नहीं भी की, इसलिए तो मंसी से बजाया, तुम लोग के साथ में रास्त किया, और तुम को फूस करने के लिए में कितना ही ये तुम हो अक साथ में नाच और घान कर रहा हूं, इसलिए मैं आत्म काम भी नहीं, और तीसरा है, कृतबन, अकृतबन, मने, जो किली की हुई भलाई को नहीं मानता, किसी ने उसके साथ में बड़ी भलाई की है, और वो नहीं मानता, जैसे पिता आता, माता नहीं, पुत्र, उनकी संतान्ग है, माता पिता ने उनका पालन किया लिए, बड़े प्रेश से पढ़ाया, दिखाया, जोग्यों किया लिए, ऐसे पिता माता का जोग, आदर नहीं करता, उससे पिती नहीं रखता, वे तो कृती कृतुई कलपों में ने, जैनि कलाश किष्नार्त म गिरेंगे जरूर माता किता के प्रती आदर और स्वपप्रति हो तो जो ऐसे माता किता के प्रती भी अपने कर्द़क्य का पालन नहीं करता प्रेम नहीं करता आदर नहीं देता सेवा नहीं करता है, तो वो अप खितग्य, मैं आप खितग्य भी नहीं हूँ, लेखो तो, खितग्य होता है, तो तुम्हें तुहारे रोने पर आई राता है, मैं नहीं आता हूँ, मैं सब समय तुम लोग के निकठी राता हूँ, इसलिए हम तो अप खितग्य होता है, और एक होता प्रति बित्रोह करने वाला गुरु ने उसको सब कुछ किया और गुरु और वाता पिता सब कुछ कर रहे हैं किन्तो पुत्र कुपुत्र उनसे अकारण और कारण किसी कारण से उनका बित्रा जम करता है जब पिता जी या गुरु जीत ब्रिद्ध हो गए तो खास में लगे खास ही आए ज्या दिन राग खास दाता है हमारे पच्चे सो नहीं पाते हैं अनादर करता है ये कारण है और कुछ लोग ऐसे हैं बिना कारण ही गुरु और पिता को तरतर से घस्ट देखे हैं घर से निकाल देते हैं अचल ऐसा ही पच्चाते देशव में इंडिया में भी हो रहा है अपने पित्ध माता पिता को घर से निकाल देते हैं उनकी सेवा नहीं करते हैं तो ये अकारण ये गुरुदु है मैं इसमें भी नहीं हूँ तो ये कितने हुए एक तो जो प्रेम करता है वो प्रेम करता है एक दूसरा पिना हेत्व के फ्रेम करता है और तीसरा अगप्रांब आप्तकांब और इसके बात में अक्तग्या और गुर्द्रों ही दो परदार्टों ये सम्मिल करके छोप प्रदार्श के लोग हुए मैं इसमें नहीं हूं किन्तों किसमें भी नहीं हूं क्यों नहंकु सक्थो भजतों की जन्तुन बजान इशाम अन्वित्यवित्ते जठात्वनों लब्द धने विनस्टे तक्चिंद्यान निप्रतो नवेदा ओँ शक्षियों मैं जो भजन करते हैं उनका मैं भजन नहीं करता हूं हमसे प्रेम करते हैं दिखला करके मैं प्रेम नहीं करता छेट करके करता है। तो ऐसे तुम हमसे प्रेम कर रही है। मैं छेट करके तुमसे अंतर ध्यान हो गया था। किष्लियान ध्यान हो गया। जगत के लोग समझें कि इनकी बिरह में कष्ट दसाद हो गई है। अशाकिशी का नहीं बोता है। वो तो उनव अविश्यकी है। और ये गोपियां ही और गोपियों में रादा ही हम कोई सबसे प्रिय हैं। ये जगत में दिखलाने के लिए। धिरह में कष्ट उनका हो जाता है अध्यवसा। और मिलन में कैसे आनंदित होती हैं। इसकी कोई तुलना नहीं है। इसलिए है शक्षियों भजो तो भी जन्तुन। मैं तो भजन करते हैं। उनकी उत्कंठा बढ़ाने के लिए। जैसे नारग जी एक पार छलक्ता संदीर और इसके बार अंतर ध्यांडोंगे। अब मेरा दर्सन नहीं होगा। उनकी उत्कंठा बढ़ाने के लिए। इसलिए उत्कंठा तुम लोगों की बढ़ाने के लिए मिलन में जीतन ही उत्कंठा होगी। भगवान उतने ही सिग्रे मिलेगे। इसलिए तुम्हारी उत्कंठा बढ़ाने के लिए किया। जैसे कोई गरीब आदना, नित्खनादना, कईसे उसको एक मणी मिल गई, चिंता मणी, बड़ा अखुश्वा, किन्तो किसी ने चुरा दिया या वो गुम हो गई, अब तो दिन रात उसी की चिंता करता है, इसलिए मैं कभी प्रकटों करके दर्संदे करके थी, अंतर ख्यान हो जाता हूँ, कि इसी कंठा के साथ में लोग हमें भजन करें, इसलिए प्यारीत गोपियों, मतक एमंग मदवत्थो धितरो कवेदा, कि मैं अनुबत्ते अबला, मया परुप्छम भजतां, कि हो ही तन्वासूत, गोपियों, यह सक्खियों, तुम हमसे द्रेश मक्षर, त मैं तुमारा प्रांट प्री हूँ, इसलिए तुम लोगों का प्रेम और बढ़ाने के लिए, उत्पंठित करने के लिए, मैं आँखों से उचल हो गया, गया पर नहीं था, मैं सब सुन रहा था, जो तुम लोग कितन कर रही थी, और मैं प्रदय में घदगद हो रहा था, इसलिए मत समझो कि तुम लोगों को मैंने छोड़ दिया है, इसलिए तुम लोग सम्तुष्ट हो जाओ और हम पर प्रसंद हो, नपारे हम निरवध्य संजुझां, सुसादुगत्याविद्धाज शाफिवा, माभजन दूर्जर ग्रेन सिंखला संपरिष्य तद्वा, पत मैं जन्म जन्मांतर में ब्रह्मा की करणों करणों पर्ष्ट की आयुप्राप्त करके भी तुम्हारे रेन से खुर्ण नहीं हो सकता। क्यों नहीं, आप तो पगमान हैं, आप तो सब कुछ ही चाकुर्ण कर सकते हैं। क्रिष्ण नहीं कहा ये संभव ने, तुम लोगों से जदी कहूं जब बढ़ मांगो तो तुम लोग यही कहेगी अपनी सेवा दी। और तो कुछ मांगों के नहीं। सेवा करने से और मैं तुम्हारा यह हो जाऊंगा। इसलिए तुम लोग बड़ी सुभित हो। अपने गून से, श्रहित अतासा से हमको छमा कऴको तुम लोग। किन्तु मैं तो तुम्हारा स्दा के लिए ही रिवीनी रहूंगा। कभी तुम्हारे रिवीनी से उन्मक्त नहीं होंगा। नहीं होंगा। सुन करके गोपियां मुस्कुराने लिए। करजे केशाओ, प्यारे कृष्णा, तुम हार करके भी तुम ही जीते। क्योंकि तुम ने कहा जे मैं गोपियों का रिवीनी हूं। इसलिए तुम नहीं बल्कि हम तुम्हारी रिवीनी है। कैसे सुन्दर ये सब जाई लगा है। क्रिष्णा गोपियों का पैसा उन्नत प्रेम है। न क्रिष्ण को उनसे कोई चाहिया। न गोपियों को किसी में कोई कामना नहीं है। क्रिष्णा प्रसन्द होता है गोपियों को प्रसन्द करके देख लिए। और गोपियां प्रसंड़ न होती है, क्रिष्ण को दिए, दोनों एक से कोई चीतता हारता नहीं है, चले जाते हैं, बढ़ने के लिएeफ़े रथान नहीं है तो भी यह बढ़ते हैं, ऐसा दोबियों का प्रेम है कृष्णिशी प्रेम को दिख्लाना चाहते हैं जगत में प्रेम हो तो ऐसा है इस प्रकास से एक रितन करो Oh, Translation Please be very full drama So, as the gopis finished their gopigit That time Shri Krishna returned to the arena of the gopis How did he look at that time? He appeared very shy Just like a criminal When you catch him, he appears like that He had his chata wrapped around his neck Like a garland or like a begging cloth And he was smiling slightly That time each gopi They offered their ancha, means their head Their very fine cloth Covered with the kunkum The cosmetics from their body They placed on the ground In the form of an asana Or a seat for Krishna Each of the different types of gopis Offered one seat One after another The Vipacha gopis offered one seat The Swapacha gopis offered another The Tathasa gopis offered another In this way millions of gopis Made a seat for Krishna to sit on Some gopis took the feet of Krishna Which gopis took the feet? That was the Vipacha gopis Headed by Chandravali, Saibya and Padma Some gopis took the hands of Krishna Who was that? The Surit gopis like Shama Some gopis from a distance Was glancing in an angry mood towards Krishna Who was that? Srimadhi Radhika By glance she was saying Oh Krishna You are a big cheetah We left everything for you Our husbands, our children Our parents But you also left us Therefore by her glance She was piercing Krishna Therefore the gopis asked a question To Krishna Can you answer our riddle? Which type of person are you? There are three types of persons Someone who loves them Only if you love them Another type of person If you love them And you give love to them Whether you love them Whether you love them or not Still they give love to you And the third person Whether you love them or don't love them They don't care They still do not give their affection to anyone Oh Krishna Of these three types of persons Which one are you? Then Krishna answered I am definitely not in the first category If you love someone Then they love you Because this is simply business There is no question of service Or prem Or pure affection This is only a business relationship I am not that category And I am definitely not the second category What is that? That you love that person Whether they love you or not But I am not that also You are like that gopis The example is like The mother or father And the second portion of that Is the guru The guru mother and father And the spiritual master Give all their affection To the disciple Or to the child Whether they reciprocate or not The guru or the mother and father Always wish for the welfare of the child Or the disciple Therefore Krishna said I am not like that But gopis You are like that And the third category I am not that also What is that? Whether you love them or not They don't care They will not reciprocate They are of four types Krishna said One is Akmaram Someone who is self-satisfied One is Apikam One who has no material desires One is Akritagya Akritagya One who is ungrateful And the third is Guru Droghi One who rejects the guru Or the spiritual master Krishna said I am not those four types Either Why? Akmaram means One who is self-satisfied Krishna said I am not self-satisfied Otherwise Why I played the flute Why I called the gopis For Raslila Why I danced with you Also Radhika Is my Akma Therefore I called her here Therefore I am not Akmaram Then Are you up to come? Krishna said I am not up to come One who has no desires I am not like the four kumaras Who sit there and meditate all day I have desire Therefore I called you I danced with you I talked with you I did many activities with you And I tried to please you Therefore I am not Up to come I am not the third category I am not Akritagya I am grateful Why? Because I came back here Therefore I am not guilty of that Just like the mother and father Always endeavor for the welfare of the child By feeding the child Sending him to school The mother and father go to great suffering For the benefit and welfare of the child But that child Who does not love Or respect Or serve the mother and father That child is called Akritagya I am not that Because I return to you And lastly I am not the fourth type I am not Guru Droghi Guru Droghi is worse than Akritagya Because someone may be Neglectful But the Guru Droghi Acts against the mother and father Acts against the spiritual master The Guru does everything for the disciple But the disciple has very bad behavior And gives suffering to the Guru For no reason Just like The son After he is married He brings the father to his home And then father is old age and coughing And the child is Old Buddha Old fool Why you are coughing My child cannot sleep Go somewhere else and die Therefore for no reason He is only giving suffering To the mother and father This is called Guru Droghi One who rejects the Guru Or the mother and father Guru Droghi said Now this mood also coming in India Stick mother and father In the old person's home Get them out of the house Therefore Krishna said Of these four types I have none of these Then the gopis smiled And which type are you? Why did you leave us If you are none of these four? Sorry None of these six? And four plus two plus one? Seven? No? Six? One plus two plus four? Anyway Surely Guru Droghi said six Then they said Which one of these six or seven are you? Then Krishna said I have none of these Above mentioned number Because I do not directly reciprocate With the living entities When they serve me immediately Why? I reciprocate in a delayed form Or a hidden manner Why? Just so that your separation For me could increase Therefore Krishna Heed from Rast Lila For many reasons One That everyone could understand Shumari Radhika Is the best Because despite the presence Of millions of gopis Without Radhika Krishna was not happy Also the world Could understand What is prayer By hearing this chanting Of the Gopi Gita Thirdly People could understand The glories of Radhika In separation from Krishna And also Her ecstasy In meeting with Krishna Therefore Krishna In order to increase Krishna said In order to increase Your love for me I disappeared Like Narada Krishna gave him Darshan Just for one second In the heart Then he disappeared Then Narada Became mad In separation So he increased Narada's enthusiasm For Bhajan By disappearing Krishna said I do Bhajan I do Bhajan like that Just like a miser Files Chintamani When he loses That Chintamani How much he will cry He will become mad Therefore Krishna says To increase your separation Like